हलो मित्रों तो और आज बहुत सरे वीडियो में बना रहा हूं क्योंकि बहुत सरे इक विरीज आ जा रही है अब नेक्स्ट जो मुझे फ्रिक्वेंट्ली क्वेशन पूछा गया था वो SBI काड के IPO के बारे में सब्सक्रिप्शन आपके क्लोज होंगे पांच मार्च को तो क्या सर हमने SBI काड के IPO के लिए अपलाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए मित्रो जो प्राइज ऑफर की गई है प्राइज बैंड जो है वो 750 रुपीज से 755 के बीच का प्राइज बैंड है एक शेर का तो एस सच में तो कोई कोई रिकमेंडेशन नहीं दूँगा लेकिन मेरे इसाब से यह प्राइज बहुत अच्छी प्राइज है इस प्राइज पर अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको वाकई लिस्टिंगे तो जरूर मिलेंगे और इसके आगे अप्टेंचिल भी बहुत ज्यादा है इस पीए काड़ के शेयस में तो अगर आप यह के अलड़ी शेयरोलडर हो अपके लिए अपर कशेयर में जरूर में आप्लाइक रूपे कर सकता है दो लाख के कैसे का size हो सकता है लेगन अगर आप SBI shareholder हो तो shareholder की category में आप 2 lakh का application कर सकते हो नार्मल category में 2 lakh का application कर सकते हो तो ऐसे कुल मिला की 4 lakh के लिए पपलाई कर सकते हो मिनिमुम 19 shares का lot size है यईयने minimum आप apply करोगे तो 19 shares के लिए एक हमने शेर्स के लाट के लिए आप अपलाई कर सकते हो जिसके लिए आपको 14,250 शेल आउट करने पड़ेंगे 14,250 मिनिमम आप्लिकेशन का लॉट साइज है और मैक्सिमम दो लाग का है अगर SBI के शेरोल्डर हो तो दो दो लाग यानि ऐसे आप 4 लाग के लिए करते हैं तो वह हमेशा पूछते हैं सर लिस्टिंग के वड़त आप कंपनी करते जाहिए कि इन कंपनी के लिए हमने अपलाई करना चाहिए तो उसमें SBI कार्ड जो है का IPO के लिए अपलाई कर सकते हो अच्छा गिन आपको मिलेगा मित्रों थैंक्यू वेरी मच्छ